चंद्रदेव आप आप और यहां तो मैं क्या करूँ इंद्रदेव आप ही बताएं ये कैसी विडम बना है मैं भी तो एक देवता हूँ किन्तु अब प्रथम पोच्च गणेश जी के श्राप उप्रांत देवताओं के मद्ध मेरी उपस्थिती वांचित नहीं आप ही बताएं क्या करूँ देवराज कहा जाओं मैं चंद्रदेव मैं मैं आपकी पीड़ा समझ सकता किन्तो मुझे शमा किजी इस विशे में मैं मैं आपको कोई भी सुझाव देने में असमर्थ हूँ अब हमसे सुझाव का क्या लाप चंद्रदेव आपने तो पूरु में कोई विचार नहीं किया था ना आपको तो पूरु में विचार करना चाहिए था प्रतम पूज गणेश जी का पारवती नंदन गणेश जी का विग्न हर्ता गणेश जी के उपहस के पूरु कितिना अनुचित व्यवार था आपका चंद्रदेव भला कोई बालकों के भोजन का उपहास करता है चंद्रदेव हम सभी देवता विवश है हम यहाँ आपकी उपस्तिती स्विकार नहीं कर सकते क्योंकि आप परत्रिष्टी पढ़ने से हम सब कलंकित हो जाएंगे आपकी भूल के कारण हम पुना संकट में पड़ जाएं योचितने देवताओं मैं आपकी चंता समझता हूँ पूर्व में भी मेरे कारण प्रयाप्द अहित हुआ है कि तु मेरा विश्वास करे अग किसी का भी मेरे कारण अहित हो यह मैंने स्वयम को कैसे संकट में डाल दिया है जिनसे मुझे स्नेह है उन्ही के लिए अहितकर हो गया हूँ मैं स्वामी शीप यह आप क्या कर रहे हैं आपने मुझे दिखकर मुख क्यों मोड लिया स्वामी नहीं रोहेनी वहीं रुख जाईए मेरे निकट आने के भूल न करें मैं आपसे विदा लेने आया हूँ मुझे वहीं से विदा कीजिए नाथ आपकी इशब्द मेरे मन में अले को आशक काहें उत्परने कर रहे हैं आप बताईए ना मुझे क्या हुआ आई स्वामी मैं श्रापित हो गया हूँ रोहीनी मुझे मुझे बहुत बड़ी भूल हो गई जिसके परिणाम स्वरूप गणेश्ची ने मुझे श्राप दिया आपके इस मनोहर रूप पर जिसकी विद्रिष्टी पड़ेगी चंद्र देश इसलिए मैं यहां से प्रिस्थान कर रहा हूँ किन्तो स्वामी स्वामी कैसा अनर्द हो क्या गणेश्य यह कैसा श्राप दे दिया तुमने चंद्र देश को भाया आप मुझसे ही प्रश्न कर रहे हैं किन्तो क्या मैं आपसे एक प्रश्न पूछ सकता हूँ हाँ अनुच अवश्य पूछ सकते हैं तो बताएए भाया यदि आप मेरे स्थान पर होते यदि आप मा को प्रत्वी पर अच्चेत अवस्था में देखते और आपको यह ग्यात होता कि उनकी इस अवस्था की कारण आप आपकी प्रती उनका अगाद इसने है आपके हिद की चिंदा है और उसी कारण हमारी मा को इतना अपार कश्ट हुआ है और जब आपको ग्यात होता कि उस अवस्था को उत्पन कराने वाला दोशी कौन है तो क्या आप उसे शमा कर देते बताएए मुझी क्या करते आप भाया मेरी मा को कश्ट पहुँचाने वाले दोशी को मैं अवश्य कठोर से कठोर जंड देता गणेश तक तो मैंने जो किया वो भी उचित थाना भाया मैं सर्वथा निर्दोश हो तुम सर्वथा उचित कह रहे हो गणेश किन्तु पिताश्री भी तो अनुचित नहीं कह रहे हैं उनका कथन भी तो सर्वथा उचित है वास्तविक्ता में उचित और अनुचित कुछ होता ही नहीं है ये तो परी स्थिती है जो दो मित्रों को परी जुनों को दो सकारात्मक शक्तियों को भी परस पर विरोधी बना देती है और अब तुम्हारे श्राब के प्रभाव से वो और भी कष्ट का कारण बनेंगे अपने परिवार के साथ साथ समस्त शुष्टी के अहित का कारण बनेंगे वो ये क्या हो गया? अपने सौंदर्य के अहनकार के कारण मैं अपने समाज अपने परीजनों से परितेक्त हो गया हूँ आपके इस मनोहर रूप पर जिसकी भी द्रिश्टी पड़ेगी चंद्रदेव वो करण कित हो जाएगा! ये पुष्प मेरे कारण मुर जा गए! सत्य है ये मेरी उपस्तिती का दुष्परभाव है नहीं! नहीं! जो कुछ भी मेरे समक्ष है, वे सब मेरे कारण ही कलंकित हो रहे हैं! ये सर्वथा अनूचित है! इतना बड़ा कलंक मैं स्वयम पर नहीं ले सकता! नहीं ले सकता मैं! अब तो मैं किसी को भी अपना मुख नहीं दिखा सकता! क्यों? क्यों किया मैंने ऐसा? प्रथम पुझ्य विग्न हर्ता श्री गनेश के साथ ऐसा अनूचित आचरण! क्यों किया मैंने? अब अपने इस दोश पूरण आचरण के कारण मैं सभी के लिए अदर्शनिय, वनहीन और अत्यांतमलीन हो गया हूँ! यह क्या हो रहा है? यह कैसी काली बाचा रही है? ने! अब मैं किसी को अपना मुख्र नहीं दिखाऊंगा! और ना ही किसी के कलंकित होने का कारण बनूँगा! मैं सदा के लिए इस जलकुंड में छप जाता हूँ! और इसके भीतर मुझे कोई देख नहीं सकेगा! प्रुड़ एको प्रुड़ एक ले गाँ सब्सक्राण देख नहीं सकेगा यह किसी कारण बाचा रहा है यह किसी मुझे किसी के भीतर देख बनुट़ ऐखर हुआ talks गरेश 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 आप समझ मैं तुमें क्या किया तुमने मैं तो मा के साथ था पिताश्री मैंने कुछ भी तो नहीं किया है गरेश पिताश्री प्रतीद होता है चंद्रदेव अपना स्थान छोड़ कर कहीं और प्रस्थान कर गए है ये तो सर्वता उचित है अति उत्ता में बहिया पिताश्री अब चंद्रदेव के आपके शीश पर उपस्थित ना रहने से उनकी कान्ती खो देने से हम बिना कलंकित हुए आपके दर्शन करने के लिए मुक्त है हमारी समस्या का समाधान तो स्वता ही हो गया हमारा परिवारब पुना कुशल है ये कणेश को क्या हुआ है सदा अन्य सभी की चिंता करने वाला मेरा पुत्र अचाना कितना कठोर केसे हो गया पुत्र जो तुम कर चोके हो उसके प्रभाव के बारे में एक बार गहनता से मंत्र जाओ पुत्र प्रमदेव, माता सरस्वती, कनेशी ने जो भी किया उसका कारण समस्ती हूँ मैं मेरी स्वामी चंद्रदेव ने भूलवश माता पार्वती को कष्ट पहुचाया किन्तु स्वामी सभी की दृष्टी से होजल हो गये अब दोने गए भी कई देवस गुजर चुकी है किसी को भी ज्यात नहीं है कि वो कहा है देवी रोहनी गणेश के लिए उसके माता पिता ही सर्वोच है तो गणेश, जो अन्य था निश्कपट और सरल और कोमल हिर्देबालक है अपनी माता को कष्ट में देखकर उसका क्रोध जागरित होना भी स्वभाविक है प्रभू, मैं केवल अपने स्वामी के लिए विंती करने या प्रस्तुत नहीं हुई हूँ तन एक फिचार कीजे चंद्रदेव सिरे संपूर्न श्रिष्टी असंतुलित हो जाएगी संपूर्न प्रकृती पर सभी जिबों पर स्वामी की अनुपस्तिती का भेंकर और फिनाशकारी प्रभा होगा प्रभू अब आभी हम सभी की रक्षा का और स्ष्टी की हितका कोई उपाय सोजाएगे प्रभू कोई उपाय सोजाएगे क्या मैं अपने स्वभाव की विप्रीत वास्तों में हट पर अड़ गया हूँ और ये जो मुझे बार बार क्रोध का अभास हो रहा है इसका कारण क्या है पिताश्री उचित कहते हैं मैंने क्रोधावास में ही चंद्रदेव को शापित कर दिया किन्तु क्यों क्या कारण हो सकता है इसका कि ओम नमाशिवाए ओम नमाशिवाए ओम नमाशिवाए यहां भौम के तपके कारण उसकी शरीर से उत्पन हुई उग्रों उर्जा में निरंतर व्रिद्धी हो रहे है उसकी उग्रता भी पढ़ती जा रहे है ओम नमाशिवाए पिता श्री मुझे समझ में आ गया है कि ये मेरे भीतर क्रोध स्वभाविक नहीं है आप देवादी देव महादेव हैं सभी का मार्ग दर्शन करते हैं आप आप ही मेरे इस क्रोध को शांत करने के लिए मेरी सहायता कीजिए पुत्र गणेशिक अंतरद्वन से जूज रहा है पुत्र कार्दिके तुम जाओ उससे समवाद करो उसे उचित मार्ग दिखाओ उससे समझाओ की चंदर की उपस्तिति के बिना ब्रह्मान को क्या शती पहुंचेगी जाओ पुत्र जो आग गया पिताश्री गणेश की पूजा करें गणेश को प्रसन करने का एक मात्र यही उपाए है धन्यवाद धन्यवाद प्रभ। भाइब है देखा अनुच गणेश चंद्रदेव की अनुपस्थिती के कारण ही संपूर्ण स्रिष्टी में ऐसी भयंकर उश्मता उत्पन्न हुई है हमें इसका कोई न कोई निदान तो धुनना ही होगा ना अनुच आओ अनुच गणेश मेरे साथ पिताश्री के निकट चलो अब इस परिस्थिती से हमें मुक्त कराने का कोई उचित सुझाओ देकर वही हमारा मार्ग दर्शन कर सकते हैं अनुच हाँ भया मैं पिताश्री की शरण में जाऊंगा चंद्रदेव को ढूंडने के लिए मेरा मार्ग दर्शन करने का अनुरोद करूंगा इस संकर से मुक्ती का मार्ग जो ब्रह्मदेव ने हमें बताया है उस पर अड़िक रहूंगी मैं अपार्श रधा और भक्ती से श्री गणेश जी की पूचा करूंगी मैं जेवी रोहिनी प्रथम पूजे गणेश जी को प्रसंद करने हे थो हम सब देवता भी इस पूजा में आपके साथ सम्मिलित होंगे संकर तो बढ़ता ही जा रहा है देवराज इंद्र पृत्वी की उश्मता तो बढ़ती ही जा रही है चंदर देव की शीतलता का अभाव अब अपना प्रत्यक्ष प्रभाव दर्शा रहा है और इस्तिती और भी क्रमेशा गंभीर होती जाएगी हमें प्रत्यक्ष पूजी गणेश जी को शीकर प्रसंद करना होगा अन्यथा अन्यथा अनर्थ हो जाएगा और देखा आपने किस प्रकार अपने दायत्वों का पालन नहीं कर रहे है चंदर देव सर्व प्रथम उन्होंने मुझे और मेरी मा को पीड़ा पहुचाने का कार्य किया और अब इस प्रकार सभी की द्रिष्टी से ओचल होकर समस्त स्रिष्टी को गश्ट पोचा रहे है हाँ, क्रोध आया मुझे, अवश्य क्रोध आया और अवसर प्राप्त हुआ, तो उन्हें पुना शापित करूँगा मैं कभी ख्षमा नहीं करूँगा चंद्रदेव को, कभी नहीं गणेश, पुत्र रुको, रुको पुत्र गणेश इतना क्रोध पूर्ण व्यवहार क्यों कर रहा है ये, ये हो क्या गया है गणेश को ओ मा, अभी इसे जाने दीजिए अभी वो कुछ भी समझने के अवस्था में नहीं है समझ में तो मेरी भी नहीं आ रहा है पिताश्री की गणेश को ये हो क्या गया है अभी कुछ समय पूर्व ही तो मुझसे कह रहा था की चंद्रदेव को लोटाने के लिए वो पिताश्री से मार्क दर्शन लेगा फिर अचानक ये, ये क्रोधावीश का क्या कारण है यदि मेरा पुत्र अपने क्रोध को अपने वश में नहीं कर पा रहा है तो अवश्य ही उसका कोई बड़ा कारण होगा क्योंकि अकारण क्रोध तो गणेश के स्वभाव में ही नहीं हाँ मा, मैं आपसे पूर्णिता सैमत हूँ गणेश के सुभाव से तो हम सभी भली भाती परीचे थे फिर उसके क्रोध का क्या मूल हो सकता है चंदरदेव को मैंने इसलिए शाप नहीं दिया क्योंकि उन्होंने मेरा उपहास किया मैंने उन्हें इसलिए शाप दिया क्योंकि उनके कृत्य से मेरी माँ को अपार वेदना सहनी पड़ी और इसलिए मुझे चंद्रदेव को शाप देने का कोई पश्तावा नहीं है पिता श्री पुत्र मैं मैं हूँ उसके क्रोध के मूल में मैं उसकी मा नात मैंने जब भी कणेश को किसी क्रोध अत्वा आहत में देखा तब मैं स्वयम पर किसी भी प्रकार का नियंत्रन रखने में असमर्थ हो गई मैं अपने क्रोधा वेश्व सर्वता विनाश करने के लिए प्रेरट रहती ये सने एक मा का अपने पुत्र के प्रति जब मैं गणेश को पीडा में देख अपने क्रोध पर नियंत्रन खो सकती हूं तो गणेश तो मात्र एक बालक है हम उससे आत्म नियंत्रन की अभिक्षा क्यों कर रहे हैं नाथ ओ मा क्योंकि वो पर्थम पुच गणेश है और मैं जगत जन्नी आदी शक्ती हूं नाथ नाथ अब संपून घटना क्रम पुत्र गणेश की द्रिष्टी से देखने में संकोच क्यों कर रहे हैं नाथ नाथ आप ये क्यों नहीं समझना चाते कि गणेश का क्रोध उसकी मा के रक्षा के भाव का ही परेणा आज जब गणेश अपना मत आपके समक्ष रखने आया तो आपने कहा कि चंदरदेश से जो कुछ भी हुआ उसके परेणाम से वो अनभेगने हैं तो क्या ये कहना अनुच्छत है कि गणेश ने जो कुछ भी किया उसके परेणाम से वो भी अनभेग्य थे आपका जुकाव आपके एक पुत्र की ओर ही क्यों है? आपको गडेश को समझने का भी प्रयास करना चाहिए ये मत भूलिये नाथ, जब हमारे तथा कथित पुत्र चंदरदेव ने मेरे रिदे को आहत किया तब गडेश ने ही मेरा बचाव किया आपको क्या ये स्पष्ट नहीं है नाथ? उमा, ब्रहमान को संतुलन में लाना मेरा कर्टवव है जो गडेश की कृत्य के कारण संकट में है नहीं नाथ, शृष्टी का संतुलन संकट में अवश्य है किन्तु गडेश और चंदरदेव दोनों के कृत्यों के कारण विन्ती है अपसे, जो उचित है वही कीजिए, उसी से कडेश का क्रोध पिशान्थ होगा। इस पूजा का सुझाव दिया है, किन्तु ये सुझाव देते समय, उनके मन में भी संशय था कि, क्या किसी भी तरह प्रतम पूजी गनेश जी का क्रोध शान्थ होगा। होगा, अवश्य होगा। क्यों नहीं होगा? क्या कारण है कि आप इसमें इतना संदेव व्यक्त कर रहे हैं सूर्य देव? मुझे इसमें तनिक भी संदे नहीं कि इस पूजा से गनेश का क्रोध शान्थ होगा। और महादेव, पुत्र कार्तिके और स्वेम मैं भी इस पूजा को सफल बनाने हे तू इसमें भाग लेंगे। और फिर हम सभी एक जुठ होकर प्रत्थम पूजे की पूजा कर उन्हें प्रसन्न करेंगे। ओमा का सुझाव कि जो उचित है वही मुझे करना चाहिए, वो मैंने स्विकार किया। और उचित यह है कि हमें गणेश को उसका श्राप लोटाने के लिए विवश करने के स्थान पर उसे शांत करने का प्रयास करना चाहिए। क्योंकि अपनी द्रिष्टी कोण में उसने जो किया अपनी मा के लिए किया। और जो उचित है। इस पूजा के लिए हम सभी को व्रत संकल्प धारण कर। गणेश की पार्थिव श्री विग्रा की रचना करनी होगी। और इस पूजा का संपून विधी विधान मैं आपको बताऊंगी। और इस प्रकार हम सब एक जुट होकर पून भक्ती से कणेश की पूजा करेंगे। मैं चंद्रदेव की अर्धांगेनी रोहीनी। क्रिष्ण पक्ष के चधूर्ती के दिवस इस रत का संकल्प लेती हूँ। मैं देवराज इंद्र प्रथम पूज गनेश जी का क्रोध शांत करने और श्रिष्टी की रक्षा करने हैं तु। समस्त देवताओं के साथ इस पूजा का संकल्प लेता ह। क्रिष्टी का संकल्प लेता ह। ऑ्म्नाम शेवाई ओम नम शिवाई ओम नम शिवाई प्रत्वी तो अब भुश्मता की ऐसी पराकाश्टा की ओर जा रहे है की ये मिट्टी भी अपने लगी है जैगणेश देवा माता जाकी पारवती पिता महादी सभी देवगण कितनी निष्टा और समर्पन से इस पूजा के लिए प्रस्तुत है मुझे विश्वास है हम सभी अपनी भक्ती से करनेश जी को प्रसंद करने में अवश्य सफल होंगे बल और बुथि से सिंदूरा संभारा यल्यान कारे तो प्रधम भूच देवा जै गणिश जै गणिश जै गणिश देवा मताजा की पारवति तो नहां देवा जै गणिश जै गणिश जै गणिश देवा पिताश्री देखिए गणेश का पार्थे स्वरूप और थात उसकी मूर्ति की रचना हो गई है अब तो मात्रों उसके नेत्र ही गड़ने शेश है मेरे पुत्र के नेत्र में स्वेम गड़ूंगी एक मा जो अपने पुत्र के नेत्रों में अपने ले अपार प्रेम देखती वो भला उन नेत्रों को कैसे भूल सकती उसकी छवी तो एक मा के रिदे में सदेव के लिए अंकित हो जाती है अंकित हो जाती है महादेव, महता पार्वती, हमें आशीश्ती जी कि हम आपकी पुत्र श्री विग्नहर्ता गनीजी की पूचा का शुभारम करे और इसकी फल्स्वरों हम अपनी मनुरत में सफल हूँ उच्छे था देवी रोही नी, मैं सिंदूर से गनेश का तिलक करते हूँ सिंदू, जो सर्वादिक प्रियल है मेरे पुत्र गनेश को जै देवु, जै देवु, जै देवु… देवी रोहिनी अब ये लाल पुष्प गणेश को समर्पित कीजिए उसी से गणेश की प्रान प्रतिष्ठा भी होगी लग्ष्वार डाल प्रतिष्ठा भी होगी ओ, नब आब शीवाई कनेश ने तो अब तक हमारी पुकार सुनी ही नहीं चंदरदेव की शीतलता तो मेरी उश्मता को संतुलित करती है किन्तो अब उनकी शीतल किर्णों के अभाव में मेरा ताप तो बढ़ता ही जा रहा है ओम गणपते नमा है ओम गणपते नमा है चंदरदेव की अध्रिश्य होने से उत्पन संकट महा संकट मैं परिवर्ते थो उसके पूर्व गणेश को चंदरदेव के प्रती अपने अपने क्रोध को शांत कर उन्हें किसी भी उक्ती से लौटा ना ही होगा अन्येथा शिष्टे नश्ट हो जाएगी ओम नाम शिवाए ओम नाम शिवाए ओम नाम शिवाए ओम नाम शिवाए करनेश जी ने तो हमें अभी भी दर्शन नहीं थी तो क्या सूरेदेव का संग्षा उचित था? कहीं करनेश जी का ख्रोध हमारी इस भूजा से भी शाल्थ ना हुआ तो ओम नाम शिवाए मैं अभी दूर्वा प्रस्चुत करता हुमा उच्चत है पुत्र ओम नाम शिवाए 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 पिताश्री, मा, भाईया और समस्त देवगण मेरी पूजा में लीन है और यहां मैं अपनी पूजा में व्यस्त हूँ नहीं, मेरा कर्तव्य और दायत्वतो जगत कल्यान की प्रती है मैं अभी जाकर देवताओं की साहिता के लिए प्रस्तोत होता हूँ भाईया, पिताश्री, मा, इनको मैं कदापी निराश नहीं कर सकता मेरे क्रोध के कारण पूर्व में भी बहुत हानी पहुँच चुकी है इसलिए अब अपने क्रोध को त्यागूंगा मैं अब अपना दायत्व निभाने में कोई अवरोध नहीं आने दूंगा मैं देवताओं की प्रार्थना सुन कर उनका सहायक बनूँगा मैं ओम नमास्षिवाय कहा मेरे प्रभु महादेव उनके पुत्र देव सेनापथी कुमार कार्तिके और प्रधं पूच गनेश जी और कहा तुम ओम नमास्षिवाय ओम नमाज शिवाई कितने विचितराकृती है ना आपकी खंब जैसे हाथ पाँ विशाल काय गज का शीश और उदर मानो अन्न का भंडार हो देवताओं का क्या है वो तो मात्र चंद्रदेव को शाप पुक्त कराने का अनुरोध करेंगे मुझसे क्योंकि वो भी देवता है किन्तो यदि चंद्रदेव ने उनमें से किसी की भी पतनी अत्वा माता को अपमानित किया होता तो क्या वो उन्हें शमा कर देते? नहीं, कदापी नहीं तो मैं उन्हें क्योग शमा करूँ? क्योग शमा करूँ मैं उन्हें? अरे, मैंने पूजा मध्य में ही छोड़ दी ओम नम शिवाई ओम नम शिवाई ओम नम शिवाई उमा, जो चित है, वो मैं करूँ इसकी प्रेणा आपने ही मुझे दी थी किन्तु अब समय आ गया है कि आप भी वो कीजिये जो चित है क्योंकि यदि अब आपने ऐसा नहीं किया तो हमारी श्रिष्टी की रक्षा का हमारा तायतो निरर्थक हो जाएगा क्योंकि कुछ भी शेष नहीं रहेगा सब कुछ नश्थ हो चुका होगा रक्षा हे दूर कुछ भी शेष नहीं रहेगा ओम गाल गाल पते नहाँ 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 ओम नहाँ शेवाई ओम नहाँ शेवाई ओम नमस्य वाइट ओम नमस्य वाइ वर नमाता माता तु अथरन्त क्लोधित प्रतीथ हो रही है और पीतर गणेश ये भी कुपे थवस्था में है पुतला जी अब वे दोनों एक दूसरे के समक्ष होंगे तो ज्यात नहीं इसका क्या परणाम होगा ओम नम शिवाई ओम नम शिवाई ओम नम शिवाई ओम नम शिवाई पुत्र गणेश मा मा क्या हुआ मा आप इतने तनाव में क्यों प्रतीत हो रही है पुत्र ये हो क्या रहा है क्या हुआ है तुम्हें तो क्या कर रहे हो पुत्र मुझे क्या होगा मा मैं तो पिता श्री की पूजा कर रहा हूँ पुत्र, सभी देवताओं में सबसे उदार हो तुम, सबसे दयालू, फिर इस बार इतना हट क्यों, इतने कठोर क्यों हो रहे हो तुम, चंदर देव को उचच सीख दे चुके हो तुम, ऐसी सीख, जो उन सभी को सदैव स्मरण रहेगी, जो बालकों के भोजन पर व्यंक करते बालकों को भोजन के प्रती रुची पर कुद्रिश्टी डालने के लिए प्रेलेत हो, फिर भी अपने खुरूत पर क्यों टिके हो तो, मा, चंदर देव को दंडित करने का कारण तो आप है, उन्होंने आपको कष्ट देने का अपराद किया था, तो क्या ऐसा करके, तुम् भावना नहीं? मैं, मैं, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, मैं क्या? पुत्र, क्या तुम्हें इसका तनिक पे आभास है कि देवी रोहिनी कितने कष्ट में हैं? क्या तुम्हें उनकी प्रात्ता कस्वर सुनाई नहीं देरा, पुत्र? जब तुम्हारे पिता श्री और मैं एक दूसरे से विलग हुए थे तो तुमने कितना अथक प्रयास किया था हम दोनों को एक साथ लाने के लिए उसी प्रकार अब देवी रोहिनी चंद्रतेव से विलग होई है तो क्या तुम उनके पीड़ा की कलपना भी नहीं कर पा रहे हो पुत्र क्या तुम ये भी देख पाने में असमर्थ हो कि स्वैम जगत पिता महादेव तुम्हारे पिता तुम्हारी पूजा कर रहे है क्या तुम इससे भी प्रभावित नहीं हो पुत्र नहीं मा, मैं अत्यंद प्रभावित हूँ, किन्तो, किन्तो क्या पुत्र, जिस मा के लिए तुमने स्वेम चंद्रदेव को दंड़त किया, वो तुम्हारी प्रात्ना कर, तुम्हारी गुहार लगा रही है तब ही तुम इतने कठोर बने हुए हो, चंद्रदेव को शमा करने में असमर्थ हूँ नहीं मा, मैं उन्हेक शमा करना तो चाहता हूँ, किन्तो तुम्हारी शमा शीर्ता के कारईगी पुत्र, तुम प्रथम पूज्य के पत पर स्थापित हुए हो मेरा विश्वास कीजिये मा, मैं उन्हेक शमा करना चाहता हूँ, किन्तो अकस्मात मैं पुना आविश्चित हो जाता हूँ तुमने और तुम्हारी पिताश्री ने मुझे विकट स्थिती में डाल दिया है तुम्हारे पक्ष में मैंने उनसे जो भी कहा, उसे स्विकार कर उन्होंने वही किया जो उचित है तुम्हारी प्रातना कर रहे है हो पुत्र, इसलिए अब तुम भी वही करो पुत्र, जो उचित है क्योंकि तुम्हारे कृट से तुम किसी का दोश नहीं सुधा रहे है अपी तुम्हारे हट कर रहे हो पुत्र, और तुम्हारे हट से सब को पीड़ा पहुच रही है सब पूर्ट श्रिष्टी संकट में आ रही है, जो मैं कदापी होने नहीं दूगी पुत्र मा, स्रिष्टी को तो मैं भी जंकट में नहीं डालना चाहता हूँ मैंने सभी की प्रार्थनाएं सुनी थी, और मैं वहाँ प्रकट भी होने जा रहा था किन्तु फिर ग्याद नहीं, अकस्मात कैसे क्रोध का एक प्रवाहुत पन्न हुआ मेरे भीतर और मैं पुना क्रोधा वेश में बह गया, मा क्रोध के उन्मात से मुक्त होना तुम्हें सीखना होगा, पुत्र जब भी क्रोधा है, उसका दमन करना होगा क्योंकि जब भी तुम्हें क्रोध प्रभावित करेगा अपनी तर्क शक्ती से उस पर विचार करो पुत्र, अपने भीतर के ख्रोध का अवलोकन करो पुत्र, तो जैसे स्या मेग, वर्षा के उपराद स्वता मिड़ जाता है, और आकाश में धवल प्रकाश उत्पन होता है, वैसे ही तुम्हारा भी ख्रोध मिड़ जाए का पुत् आमा धुत्क, ए लाए को भी तो प्रोध में प्माश देला प्रॉत्र, अ म्या फ्रच्त ूम्णाश देला थंवा तुम्हार अमाशवा थ्रोध में जेला, Pitt problema, शक्क् Kraut में तो भी ख्रोत्र, तो जाए का थाहाँ में जाए है। क्रोध के उन्माद से मुक्त होना तुम्हे सीखना होगा पुत्ति जब भी क्रोध आए उसका दमन करना होगा मैं पुना क्रोध का कोई लाब नहीं वो कारण समाप्त हो चुका है वो परिस्थिती बीच चुकी है तो क्या अभी मेरा क्रोधित होना उचित है इस प्रश्ण का उत्तर तो स्पष्ट है नहीं गणीश क्या हुआ अब यहां खड़े हस क्यों रहे हो ग्यात नहीं मा मुझे पुना क्रोध का अनुभव हुआ फिर मेरे मन में आपके शब्द कौन्द है फिर मैं शान्त हो गया किसी स्याह मेग की समान आओ गणीश चलो आओ मैं आप सभी की पूजा से प्रसंद हुआ प्रथम पूजे गनेशी आप सभी के विगन हर्थे आपको हमारे और इस समस्त संसार के संकट हरने ही होगे हरने ही होगे प्रभू गनेशी आपने जो मेरी स्वामी चंद्रदेव को शाप दिया है उसे निरस करने की क्रिपा कीजी मैं ख्शमा चाहता हूँ किन्तो ऐसा करना तो मेरे लिए भी संभव नहीं देवराजिंद्र ये तो आपको भी बली भाती ग्यात है कि एक बार जो शाप दिया जाता है उसे पूल रूप से निरस्त नहीं किया जा सकता किन्तो गनेश इस समस्या का कोई समाधान तो होगा कोई तो युक्ती होगी जिससे तुमें संकट को दूर कर सकते हो हाँ गनेशी मुझे विश्वास है आप कोई न कोई हल अवेश्चे ढूल लेगे आप सर्वधा उचित कहती है माता शर्नागत की रक्षा करना तो भगवान का करतव यह है शाप तो लोटाया नहीं जा सकता किन्तु मैं उसकी प्रभाव को कम कर सकता हूँ चंद्रदेव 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 गणेश्चे पुनह पुकार रहे हैं किन्तु नहीं मैं यहीं छिपा रहूंगा कदाचित वो वहाँ बुला कर मुझे और दंडित ना कर दें चंद्रदेव आप जहां भी है वहां से बाहर आईए मैं आपको आश्वस्त करता हूँ आपके प्रतिया मेरा क्रोध शान्त हो चुका है गणेश्चे मुझे क्रोधित थे क्या उन्हींने मुझे एक्षमा कर दिया चंद्रदेव चंद्रदेव कहां है आप आप हमारे समक्ष प्रकक क्यों नहीं हो रहे हैं आप सब यहां एक अत्रित हैं किन्तु आप अपनी द्रिष्टी मुझे पर ना डालें अन्य था आप सब कलंकित हो जाएंगे ना डालें अपनी द्रिष्टी मुझे पर कि उठिये चंद्रदेव चंद्रदेव मैं महादेव और पार्वती नंदन गणेश आपको अपने दिये गए शाप से आंशिक रूप से मुक्द करता हूं चंद्रदेव अब संसार के लिए पुना दर्शनी हो जाएंगे और अब उन पर द्रिष्टी डालने के परिडाम स्वरूप किसी को भी कलंकित नहीं होना पड़ेगा किन्तु मात्र एक तिथी को छोड़कर और वो तिथी होगी भाद्रपत माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी अर्थात मेरा जन्म दिवस मात्र उसी तिथी पर जो भी चंद्र का दर्शन करेंगे उन्हें मेरे शाप के कारण कलंक का सामना करना होगा कि अद्रप्र एक वाद्र एक का दर्शन करेंगे बाहाँ कि अद्रप्र एक टृब्स दिथी पर टृब्स कि अद्रप्र एक पर खवा मेरे वाद्र एक वाद्रप्र मुझे क्षमा करें प्रफु, मैं अत्यांत अहंकारी हो गया था चंद्रदेव, मुझे भी स्वयम से प्रेम है किन्तु अपनी सराहना करना और स्वयम पर गर्व करने में एक बहुत छोटा सा भेध है और वो भेध है, एहंकार मैं समझ गया प्रफु, अब मैं इस प्रकार के भूल कदा भी नहीं करूँगा मुझे क्षमा करें आपका कल्यान हो चंद्रदेव आज क्रिष्ण पक्ष की चतुर्थी है, मैं इस तिथी को भी स्वयम से जोडता हूँ आज की ये तिथी संकष्टी चतुर्थी के नाम से भी विख्यात होगी और इस तिथी पर जो भी भक्त व्रत धारन कर मेरी पूजा करेंगे और रात्री में चंद्र को जल का अर्ग देकर पूजा संपन्न करेंगे मैं उनके सभी संकट हरूँगा, उनके सभी दुखदूर करूँगा स्मरण रहे, संकष्टी चतुर्थी का ये व्रत और पूजा चंद्र के दर्शन कर उनकी आर्थी के उपरांती संपन्न होंगे धन्यवाद गणेश ची